हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम ये जो आपकी एक्टिविटी शीट है 19 डेट की, वो हम डिस्कस करेंगे। आपको इस स्टोरी को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। मैं आपको एक बार पढ़ के बताता हूँ। Hello children, reading stories can be lot of fun. There is a story about a boy just your age. Do you want to know him? Read on. ठीक है, अब हम एक बच्चे की स्टोरी पढ़ेंगे जिसका नाम मुकुल है। ठीक है, स्टोरी शुरू करते हैं। Mukul was a young boy. He studied in class six. He always helped his friends in time of need. इसमें बताया गया है कि मुकुल एक सिक्स क्लास का स्टूडेंट है, वो अपने फ्रेंड्स की हमेशा हेल्प करता है। उसके बाद देखिए आगे बोला गया है, Mukul took care of animal and birds around him. He fed feed them and never tease them. इसके बाद बताया गया है कि जो मुकुल है वो अपने आसपास के एनिमल्स की हेल्प करता है, ठीक है, एनिमल्स की, बर्ड्स की, उनकी केयर करता है और उन्हें खाने के लिए देता है और उन्हें कभी भी टीज़ नहीं करता है, उन्हें कभी भी परेशान नहीं करता है। उसके बाद आगे लिखा हुआ है, Mukul was polite to elder. Mukul polite है एल्डर्स के प्रति, मतलब एल्डर्स के प्रति जो भी उनसे बड़े हैं उनसे बहुत पोलाइटली बात करता है। इसके बाद लिखा हुआ है, he help them with small jobs, he took care of neighbour's cat when she so away. ठीक है, इसके बाद उसने बोला गया है कि वो अपनी छोटी छोटी जॉब से जो भी उनके नेबर्स हैं उनकी हेल्प करता है। He took care of his neighbour's cat, और उनकी जो नेबर है, जो उनके पड़ोसी की कैट है, उनकी भी हेल्प करता है जब वो दूर चली जाती है तो। The cat also loved him, जो कैट है वो भी उसे पसंद करती है। Mukul had friends in neighbourhood. Mukul के काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं नेबरहुड में, मतलब उसके पड़ोस में काफ़ी सारे फ्रेंड हैं। ठीक है, और after play Mukul gave them water to drink as they were thirsty. Mukul उन दोस्तों को, आ, अपने जो फ्रेंड्स हैं उनको पीने के लिए पानी देता है। Mukul help his mother to clean up the house. Mukul अपनी मम्मी की भी, अपनी मदर की हेल्प करता है घर को साफ रखने में। He said prayer before eating. जो मुकुल है वो खाने से पहले क्या करता है, प्रेयर भी करता है। तो हमने now you know a lot about Mukul, आपको काफ़ी कुछ पता लगा होगा मुकुल के बारे में, है ना। काफ़ी कुछ अच्छा अच्छा पता लगा ना मुकुल के बारे में। Do you like him, क्या तुम मुकुल को पसंद करते हो? बताओ, क्या तुम मुकुल को पसंद करते हो? Do you think everybody likes him, क्या तुम्हें लगता है कि सब मुकुल को पसंद करते हैं? ठीक है, आपको इसके ऊपर आ, मुझे लिख के भेजना है आ, कम से कम फाइव टू टेन लाइन्स में कि आपने इसमें मुकुल की कौन कौन सी क्वालिटी को आपको अच्छी लगी। ठीक है, आई होप आपको ये स्टोरी क्लियर होगी हो। अगर आपको नहीं क्लियर हुई तो आप एक बार दोबारा भी सुन सकते हैं। Thank you.